हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जितने भी iti के स्टूडेंट हैं, आप लोगों को पता है कि एक जो है फिर से टाइम टेबल आया था, जिसमें कि साफ साफ क्लियर पता चल गया है कि सत्ताईस से फिर से परीक्षा जो है स्टार्ट होने वाली है। फोर्थ फेज की परीक्षाएं फ्रेंड्स अभी जो है वो ख़त्म होने ही वाली है। तो फिफ्थ फेज में वही आ रहा है, सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस, जिसमें कि अभी फ़िलहाल में दो ट्रेड्स का जो है वो नाम पता चला है, एक हो गया कोपा का और एक हो गया इलेक्ट्रीशियन का। सो फ्रेंड्स, मैं उसके बारे में और भी जानकारियाँ देने वाली हूँ और भी परीक्षा से रिलेटेड अपडेट आई है जो कि आप लोग के साथ शेयर करूँगी। उसके बाद उसके अदर जो और भी ट्रेड्स के स्टूडेंट हैं, फीटर के हो गए और भी बहुत सारे ट्रेड्स हैं जिसमें कि अधिकतर स्टूडेंट हैं जो कि बड़े बड़े ट्रेड्स हैं, उसका कब परीक्षा होगा, उसका अभी तक क्यों नहीं आया है और उसके बारे में क्या जानकारियाँ आई हैं। उनतीस तक तो परीक्षा ली जाएंगी, उसके बाद तीस से जो टाइम बच रहा है, क्योंकि डीजीटी आप लोगों को पता है एक दिन का भी गैप नहीं कर रही है, अगर एक दिन का भी बीच में गैपिंग है तो उसमें भी किसी स्टूडेंट की परीक्षा जो है वो करवा दे रही है। तो, तो जनवरी में आप लोग को पता है कि उनतीस तक परीक्षा के बाद तीस और इकतीस दो दिन का गैप मिल रहा है, तो इन दो दिनों में किन की परीक्षा ली जाएंगी। उसके बाद फरवरी में कौन से स्टूडेंट की परीक्षा होगी, कौन कौन सा डेट निकाला जाएगा सिक्स्थ फेज में, और कौन से स्टूडेंट की परीक्षा होगी, स्टेट कौन सा होगा। तो ए टू जेड जानकारियाँ जो है आ चुकी है, मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सभी स्टूडेंट जो कोपा के हैं, इलेक्ट्रीशियन के हैं, फिटर के, जितने भी ट्रेड्स के, सभी वीडियो को अंत तक सुनिएगा और अच्छे से देखिएगा ध्यान से, तभी आप लोग को अच्छे से समझ आ पाएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जितनी भी अपडेट आती है iti से रिलेटेड, चाहे आप फर्स्ट ईयर के हो, फाइनल ईयर के हो, किसी भी ट्रेड से हो, सारी जानकारियाँ मैं शेयर करती हूँ। और बेल आइकन को जब तक प्रेस नहीं करिएगा तब तक आप लोग तक लिंक नहीं पहुँच पाएगा, आप लोगों को जानकारियाँ नहीं मिल पाएंगी। उसके बाद अपने अपने स्टेट का नाम ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और एक चीज़ और मैं आप लोग से बोलना चाहती हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि कमेंट करते हैं कि मैम टाइम टेबल्स तो आ रहे हैं बहुत सारे, लेकिन एग्ज़ाम्स नहीं हो रहे हैं। तो ऐसा कैसे हो सकता है, अगर टाइम टेबल्स हो रहा है तो सभी स्टेट में परीक्षाएँ ली जा रही हैं। वैसा ही दो हज़ार पाँच ऐसा स्टेट था जहाँ की परीक्षा उस टाइम नहीं ली गई थी दो हज़ार बीस में, जो जिसकी परीक्षा भी अभी ली जा रही है, जो कि नहीं हुआ था थ्योरी प्रैक्टिकल का और आप लोग का ईडी का, तो वहाँ भी हो रही है। तो ऐसा कैसे हो सकता है? तो एक चीज़ आप लोग ज़रूर बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, आप लोग अपने स्टेट का नाम बताइएगा और अपने ट्रेड्स का नाम बताइएगा कि इस ट्रेड्स का टाइम टेबल आ चुका है और डेट भी आ चुका था, और लेकिन उसकी परीक्षा हमारे स्टेट में नहीं हुई, कौन से स्टेट से आप हैं। तो किन किन की परीक्षा अभी तक नहीं हुई है, क्योंकि जितने भी टाइम टेबल्स हो रहे हैं, आ रहे हैं डीजीटी की तरफ से, उनकी परीक्षाएं तो ली जानी चाहिए, तो क्यों नहीं हो रही परीक्षा?
अगर नहीं हुई तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, अगर हो चुकी है परीक्षा तभी बता दीजिएगा, ताकि हम लोग को जानकारी मिल जाएगी कि परीक्षा जो है वो नियम अनुसार हो रहा है। अगर नहीं हुई तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगी, क्यों नहीं हुई है, क्या परेशानियां आपके स्टेट में आ रही हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आप लोग जो है वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और सबसे पहले एक चीज़ आपको बताना चाहेंगे कि आप देख सकते हो, आप लोग को ये पता होगा website Nimi online admission dot in, ये जो है पोर्टल है जो कि डीजीटी ने इस पर बनाया है खास करके आप लोगों के परीक्षा के लिए। इसके पहले ये पोर्टल नहीं था। ये पोर्टल इसी टाइम जो है कोरोना के बाद जो दिक्कतें आई, जो कि बनाया गया, जो कि ऑनलाइन परीक्षा के लिए खास करके ये पोर्टल बनाया गया है। इस पोर्टल से क्या-क्या जो आप लोग को सुविधा मिलेगी, यहाँ पे आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, आपको कॉलेज जाने की जरूरत नहीं है, आप लोग को पता है। तो जितने भी फिफ्थ पेज के स्टूडेंट हैं, सबसे पहले जो कोपा वाले हैं, इलेक्ट्रिशियन वाले हैं, जिनका नाम भी आ चुका है और उनका डेट फाइनल भी हो चुका है, तो फिफ्थ फेज वाले का यहाँ पे आप देख सकते हो आ चुका है ऑनलाइन एडमिशन करने का option. A I T D C B T exam fees phase five click here. तो इसके पहले जो है फेज़ थ्री का था, फिर फेज़ फोर का आया, अभी जो है फेज़ फोर का भी एंड हो चुका है क्योंकि उसकी परीक्षा स्टार्ट हो चुकी है। तो फेज़ फाइव का आ चुका है। तो आप लोग को एक चीज़ बता देती हूँ कि ध्यान से आप लोग इसका पेमेंट कर लीजिए, आपको कोई नहीं बताएगा, आप लोग को आईटीआई सेंटर से कॉल नहीं जाएगा कि आप लोग अपना अपना जो है फीस वो जमा करिए, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। ऑनलाइन करना है, खुद से करना है, खुद से नहीं आ रहा है तो आप लोग किसी भी जहाँ पे कि फॉर्म वगैरह फिल होता है, जो कि किसी भी शॉप पे जाइएगा जहाँ फॉर्म भरते हैं, उनके पास इंटरनेट की सुविधा है, आपको यदि नहीं आता है तो, तो वहाँ पे आप लोग जाइएगा शॉप पे और वहाँ पे बोल दीजिएगा कि आईटीआई का जो है फेज़ फाइव का पेमेंट करना है, यानी कि फ़ीस जो है वो जमा करना है, तो वो कर देंगे। अपना रोल नंबर वगैरह लेके जाइएगा तो वहाँ से आप वो कर देंगे। उसके बाद क्या हो, कैसे करना है, अगर खुद से भी करिएगा तो इस पर सीधा आप लोग क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करने के बहुत सारे स्टूडेंट जो है ऐसे बोल रहे थे कि आ, नहीं हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे मैं कोई भी रोल नंबर जैसे यहाँ पे एंटर कर देती हूँ, आप देख सकते हो मैं अपने मन से यहाँ पे उसके बाद वेरीफाई एंड पे पे जैसे कि क्लिक कर लेते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हो it's seems your roll number is not found. तो मैंने तो यहाँ पे रॉन्ग रोल नंबर डाला था, मेरे पास रोल नंबर नहीं है, बस मैंने ऐसे ही यहाँ पे इंटर किया था। तो इसी तरीके से अगर सही भी यहाँ पे रोल नंबर डाला जा रहा है तो स्टूडेंट का इसी तरीके से आ रहा है कि not found, मतलब कि उनका रिजल्ट जो सॉरी उनका जो रोल नंबर है उसको फाउंड ही नहीं कर रहा है। तो ऐसा नहीं है, कल तक ऐसा हो रहा था प्रॉब्लम्स, अभी मैंने रॉन्ग डाला था इसलिए ऐसा लिखा है। तो कल तक जो है फर्स्ट डे था फेज़ फाइव का, तो इसलिए सारे स्टूडेंट जो है इंडिया के में जितने भी स्टेट है सभी स्टेट में जितने फेज़ फाइव की परीक्षा होगी सभी स्टूडेंट जो है आप लोग को पता है कि कोपा इलेक्ट्रिशियन या फिर इसके अलावा जितने बड़े बड़े ट्रेड्स हैं उसमें बहुत अधिकतर मात्रा में स्टूडेंट है, तो सभी लोग एक ही बार फीस जो है पेमेंट करने के लिए वो, वो करने लगते हैं, साइट को ओपन करने लगते हैं। तो इस कारण से जो है प्रॉब्लम्स आती है, स्लो चलता है थोड़ा सा।
आज आप लोग चेक कर लीजिएगा, हो जाएगा यहाँ से, और वेरीफाई करके और पे कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे क्या बताया गया है, एग्ज़ाम फीस पेमेंट इशू यहाँ बताया गया है, आप देख सकते हो कार्ड और पेमेंट मेथड, रॉन्ग पिन। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो बता दिया गया है कि check email ID not in correct format it, सारा कुछ यहाँ पे बता दिया गया है कि क्या क्या जो है इस एग्ज़ाम फीस पेमेंट का जो इशूज़ है वो आ सकता है, जिसके कारण आप लोग की पेमेंट नहीं हो सकती है। रॉन्ग पिन आप लोग जो है वहाँ पे दे दीजिएगा, या फिर यहाँ ईमेल आईडी वगैरह चेक कर लीजिएगा, करेक्ट कर लीजिएगा, ये सारी जो यहाँ पे बातें बताई गई। तो इस तरीके से आप लोग सबसे पहले पेमेंट कर लीजिए, क्योंकि आप लोग की परीक्षा वो सत्ताईस से स्टार्ट होने वाली है, इसमें बिल्कुल भी लेट नहीं करना है। उसके बाद ये हो गया जिनकी सत्ताईस तारीख से परीक्षाएं हैं उनकी अपडेट्स हो गई। उसके बाद इसके अलावा जो है जितने भी स्टूडेंट हैं तो सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस को परीक्षाएं होने वाली हैं, आप लोग को पता है। उसके बाद तीस, इकतीस जो बचेगा फ्रेंड्स, उसके अलावा जो भी स्टूडेंट है जो कि फिटर से आ गए या फिर उसके अलावा जितने हैं ट्रेड्स, उसकी परीक्षाएं ज़रूर लेगी डीजीटी, जो बीच में तीस और इकतीस बच रहा है। अगर इन दिनों अगर नहीं लिया, अगर सैटरडे संडे आ जा रहा होगा तो हो सकता है नहीं ले, तो फिर आप लोग की फरवरी में परीक्षा होगी। उसके अलावा जो भी बचे हुए स्टूडेंट हैं तो जनवरी दो दिन में अगर नहीं हुई, दो दिन में मान लीजिए दो ही ट्रेड्स का हो सकता है, ज़्यादा कितने स्टूडेंट का ले सकती है डीजीटी दो दिन में, तो दे, दो दिन ही बच रहा है जनवरी, तो फरवरी में आप लोग की जो है वो पक्का आप लोग की जो है फिर टाइम टेबल आ जाएगा और फरवरी में परीक्षा आप लोग की वो कंप्लीट करवाई जाएगी। तो फरवरी भी जो है पूरा महीना लगने वाला है, क्योंकि अभी बहुत, अभी फिफ्टी परसेंट भी स्टूडेंट का जो है एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं हुआ है, फिफ्टी परसेंट भी ज़्यादा स्टूडेंट बचे हुए हैं और बहुत सारा ट्रेड्स बचा हुआ है। तो जन फरवरी भी पूरा फरवरी लगेगा। मार्च में आप लोग का रिजल्ट आने का जो है वो संभावना हो सकता है। तो फ्रेंड्स आप लोग अभी वेट कर लीजिए, अभी फ़िलहाल में कोपा और इलेक्ट्रीशियन के स्टूडेंट की जो है वो टाइम टेबल आ चुकी है, उनकी परीक्षा होने दीजिए, फिर आप लोग की परीक्षा का टाइम टेबल मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो आज के लिए इतना ही, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए आज इतना ही, थैंक यू.